नमस्कार दोस्तों यहां जो आप देख रहे हैं भीड है शाजापू मंडी की दिनांक है 12 अक्तुमबर 2000 बाउज देख सकते हैं साजापू मंडी में किस टाइब की रोड पर एनेज बाउन पर इतने सारे वहां जो है यहां खड़े हुए हैं यहां जो वीडियो मेंने बनाया है लगबख सुबेच चार बजे का यहां वीडियो मेंने बनाया दिन भी नहीं निकला है और भीड़ इतनी हैं और इतनी ही भीड जो मंडी के अंदर भी है मतलब मंडी के अंदर और जो मंडी के उधर की साइड भी इतनी ही भीड है तो माननों कितनी ही भीड होगी मनडी में प्याज गितना जदा आया हुआ तो सभी किसान साथियों से निवेदन है कि कुछी कुछ प्याज लेकर आएं थोड़ा थोड़ा प्याज लेकर आएं मेरे शी Em작 carbon तीन टेक्टर यहां पर खड़े हैं एक टेक्टर आगे है एक पीछे एक बीच में है ऐसा करके उन्होंने बताया था तो ऐसे किसानों से निवेदयन है जिनके पास ज़्यादा माल है वहाँ एक ही गाड़ी लेके आए ज़्यादा माल एक साथ में लेके नहीं आए डेली जो हाँ है वहाँ डेली का भाव आपको मिलता रहे तो किसान साते वीडियो जानकार्य आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाएक और चैनल को सब्सक्राइब जरूब करना और वीडियो को जदा-ज़्यादा किसानों तक शेयर करना में यहाँ वीडियो बनाने के लिए अवगत करा देता हूँ ने बहुत ही जढ़ा बनी होगी है लगातार कल जो मंडी में तेजी थी उससे को देखते हुए आज किसानों ने 2-3-3 टेक्टर एक साथ में भर दी है मतलब जिन किसानों को पास माल ज़ादा था वहर सारे किसान जो एक साथ में माल लेकर आ रहे हैं तो इसे किसान है जो कम माल लेकर आएं अपने टुकडों में माल लेकर आएं उससे क्या मंडी में भीड़ भी नहीं होगी और भाव में भी लगातार तेजी बनी रहेगी अगर एसी भीड़ प्रशासन देखती है यहां फिर कोई वेपार लिए वगरा देखता है तो वहां खुद ही उसके मन में ऐसा होता है कि प्याज को कम रेट तक लिया जासागे क्योंकि अभी लगातार प्याज में रिड़ में जो है तेजी है और यहां तेजी है लगातार लगबक बनी रहेगी इसलिए किसानों से निवेदन है कि जो मंड इनकी गेप मारकर माल लेके आएं इसा नहीं है कि जो रेट डाउन हो सकता है लगातार रेट में तेजी है आठ रुपे किलो से 10 हुआ 10 से 12 12 से 15 15 से 20 रुपे किलो तो अगर रेट पहुंचा है तो हो सकता है आगे भी रेट बड़े